पैनल सिस्टम लग जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि एक किलोवाट का सिस्टम लगाने के लिए जहां पे आपको सिर्फ और सिर्फ बीस हज़ार रुपये ही पे करना है, और ये भी बीस हज़ार रुपये आपको कहाँ पे पे। नमस्कार, स्वागत है एक और नए वीडियो में। सेंट्रल गवर्नमेंट का सब्सिडी से भी ज़्यादा आपको जम्मू एंड कश्मीर में सब्सिडी मिल रहा है, और ये सब्सिडी जो है लगभग 65% तक का है। तो पूरी डिटेल में बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो को पहले से ही लाइक और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं जैसा कि आपको पता है, मैं हूं Purushotam Pandey, पिछले छः सालों से नवीन ऊर्जा फील्ड में काम कर रहा हूं और आपको एक बेहतर नज़रिया देने की कोशिश कर रहा हूं अपने अनुभव के आधार पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और डायरेक्ट पॉइंट पे आते हैं। अभी हाल ही में आपको जैसा कि पता है, जब से जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी बना है तब से यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट और वहाँ के लोकल राज्य गवर्नमेंट का भी काफ़ी अच्छा स्कीम लोगों तक पहुँच रहा है। इसी कड़ी में सोलर पे सब्सिडी का स्कीम भी आया है। आपको पता है कि जम्मू सिटी को सोलर सिटी डिक्लेयर किया गया है। तो इसी तर इसी क्रम में वहाँ के जो जितने भी हाउस होल्ड हैं उन सब में सोलर पैनल लगना नेसेसरी हो गया है, ज़रूरी हो गया है। तो यहाँ पे अब कितना सब्सिडी मिलने वाला है ये आपके मन में आ, सवाल होगा। तो आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो सब्सिडी है सेंट्रल गवर्नमेंट से भी ज़्यादा मिल रहा है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट जो सब्सिडी दे रही है वो तो मिलेगा ही मिलेगा, आपको राज्य सरकार भी एडिशनल सब्सिडी दे रही है। तो क्या, और जो समझते थे कि j&k में कुछ नहीं हो सकता है, कुछ भी नहीं हो सकता है, तो वहाँ पे अब solar panel system सबके घर में लगने वाला है और वहाँ के लोगों को वहाँ के लोगों को काम भी मिलेगा और वहाँ के लोगों को का रोज़गार भी आगे बढ़ेगा। इवन कि यदि कोई बाहर यानी और भी पूरे भारतवर्ष से कोई वहाँ पे एक बिजनेस करना चाहता है तो उसके लिए भी बहुत बड़ा गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। तो अब क्या सब्सिडी मिलने वाला है इस पता है, जैसा कि आपको पता है सेंट्रल गवर्नमेंट एक से तीन किलोवाट पे आपको 40 परसेंट का सब्सिडी दे रही थी। तो यहाँ पे भी सेंट्रल गवर्नमेंट के 40 परसेंट का सब्सिडी आपको एक से तीन किलोवाट पे मिलेगा। साथ ही आपको एडिशनल सब्सिडी जो मिल जाता है 25 परसेंट का और भी मिल जाता है, यानी लगभग एक से तीन किलोवाट पे आपको टोटल जो सब्सिडी मिल गया वो 65 परसेंट का मिल गया। अब इसको देखते हैं ऐसे कि पर एक किलोवाट का यदि कोई सिस्टम लगाएगा तो उसका कितना खर्चा लगेगा और कितना सब्सिडी मिलेगा। तो यहाँ पे आपका जो बेंचमार्क कॉस्ट है एक किलोवाट का, ये अट्ठावन हज़ार fifty eight thousand seven hundred thirty nine rupees है। जी हाँ, fifty eight thousand seven hundred thirty nine rupees है। इसमें यदि फोर्टी परसेंट हम सेंट्रल गवर्नमेंट यानी मिनिस्ट्री ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी का सब्सिडी कैलकुलेट करें तो ये लगभग हो जाता है twenty three thousand four hundred ninety six rupees.
और आपको 25 परसेंट का एडिशनल सब्सिडी मिल रहा है, तो यहाँ पे आपको fourteen fourteen thousand six hundred eighty five rupees का मिल जाता है। अब टोटल इस सब्सिडी को कैलकुलेट करें तो ये लगभग thirty eight thousand one hundred eighty nine rupees का आपको सब्सिडी, एटी वन रुपीज़ का सब्सिडी मिल रहा है, जो कि लगभग 65 परसेंट है। अब आपको इस एक किलो वाट पे देना क्या पड़ेगा? आपको सिर्फ जो देना है कस्टमर को वो लगभग twenty thousand five hundred fifty eight rupees. जी हाँ, मात्र बीस हज़ार रुपये, यानी साढ़े बीस हज़ार रुपये में आपका एक किलो वाट का solar panel system लग जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि एक किलो वाट का सिस्टम लगाने के लिए जहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ बीस हज़ार रुपये ही पे करना है, और ये भी बीस हज़ार रुपये आपको कहाँ पे पे करना है, तो आपको सीधा पे करना है डिपार्टमेंट में, अथॉरिटी में, सीईओ जकेडा के नाम से आपको उस अकाउंट में जमा करना होगा, कहीं और पे जमा करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब आप ये समझ रहे होंगे कि इसको हम अप्लाई कैसे कर सकते हैं, यानी j&k में इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। साथ ही आप एक से दस किलो वाट पे आपको पता है कि तीन से दस किलो वाट पे आपको ट्वेंटी परसेंट का सब्सिडी मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको पूरी चार्ट दिख रहा होगा जिसमें आपको जितने किलो वाट का, यानी एक किलो वाट का, दो किलो वाट का से लेके दस किलो वाट तक का सिस्टम लगाएंगे तो आपको पूरी डिटेल में कितना आपको बेंचमार्क कॉस्ट है और कितना आपको देना है, ये पूरा डिटेल आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो ये ही यही आपको पे करना पड़ेगा। अब आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो आपको अप्लाई जो करना है ये हमारे लिंक में दिया हुआ है, वेबसाइट का लिंक, तो वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही ये जो डॉक्यूमेंट है जिसमें पूरी डिटेल है वो भी आपको इस डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और अप, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी से ये ये जो प्रोविज़न है ये स्टार्ट कर दिया गया है पूरे j&k में, जम्मू एंड कश्मीर में solar panel system के लिए ये सब्सिडी अलॉट कर दिया गया है। तो आप जितना जल्दी हो सके इस सिस्टम का लाभ उठा सकते हैं और अपने घरों में solar panel system लगा सकते हैं। और साथ ही यदि solar panel system लगाने का मतलब है कि बिजली के बिल से आज़ादी, जी हाँ, बिजली के बिल से आज़ादी आपको मिल जाएगी। और ये सिस्टम आपका जो है लगभग 25 ईयर के लिए चलने वाला है। तो आप, आप ही इसको यूज़ नहीं करेंगे, आने वाले जनरेशन भी इसको यूज करेगा आपका। तो आप अपने लिए ही ये नहीं लगा रहे हैं, आने वाले जनरेशन के लिए। ऐसा लगा ये वीडियो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो को देखते रहने के लिए, चैनल पे बार-बार आने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। जय हिंद।